हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या Ashokarish सिरप और Evecare सिरप को दोनों को हम एक साथ ले सकते हैं या नहीं, इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। तो आइए हम बात करते हैं कि देखो Ashokarish सिरप और Evecare सिरप का हम उपयोग कब करते हैं। तो Ashokarish सिरप और Evecare सिरप लगभग दोनों सेम है। दोनों में जो जड़ी बूटियां मिलाई जाती है, जो कंपोनेंट मिलाए जाते हैं या हर्ब्स मिलाई जाती है, वो लगभग सेम ही होती है। थोड़ी बहुत मात्रा में अंतर होता है, किसी में किसी की क्वांटिटी थोड़ी ज्यादा होती है, किसी में थोड़ी कम होती है, ठीक है। तो पहले तो मैं आपका ये सवाल क्लियर कर दूं कि Ashokarish और आपकी ईवीकेयर दोनों को हमें एक साथ कभी भी नहीं लेना चाहिए। अगर मान लो डॉक्टर ने आपको ये दिया है कि Ashokarish सिरप पीने के लिए दी है और Evecare कैप्सूल आपको खाने के लिए दिया है, अगर एक डेली दे सकते हैं, एक सुबह शाम दे सकते हैं, तो वो डॉक्टर किस वजह से दे रही है आपकी कंडीशन पे डिपेंड करेगा। बट अगर आप किसी का वीडियो देख के ले रहे हैं या आप डायरेक्टली ले रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी लेडीज क्या करती है, बस देख लेती है कि हाँ हाँ मुझे ये ये प्रॉब्लम हो रही है तो मैं ये दवाई ले लेती हूँ, ठीक है। ऐसा आप लोगों को कभी नहीं करना है। अभी रिसेंटली एक कमेंट्स मेरे पास में आया था कि मैडम मैं Ashokarish और Evecare दोनों सिरप को एक साथ ले सकती हूँ कि नहीं, क्योंकि मुझे पीसीओडी है, मेरे पीरियड्स इनरेगुलर है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, तो मैं दोनों को एक साथ लूंगी तो मैं जल्दी ठीक हो जाऊंगी। तो ऐसा नहीं होता है। आ, देखो जो भी प्रॉब्लम है आपको, पीरियड इनरेगुलर है, पीसीओडी है, पीसीओएस है, जो X Y Z extra extra जो भी प्रॉब्लम्स आपको है, ठीक है, तो अगर आप ओवरडोज लोगे तो क्या उससे वो चीज ठीक हो जाएगी? नहीं, ठीक है। जितनी मेडिसिन की मात्रा हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट है, नीड है, उतनी ही लेंगे तभी तो वो उस बीमारी पे वर्क करेगी। तो ऐसा नहीं है कि भाई हमारी बीमारी जल्दी ठीक करना है तो हम डबल डोज ले लें, ऐसा कभी नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए इन दवाइयों का हम उपयोग करते कब हैं, तो देखो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि दोनों चीज Evecare हो या आपकी Hempushpa हो या फिर Ashokarish हो या एम टू टोन हो या एमिकॉर्डियल हो, इस तरह के कोई भी सिरप हो, इनको हम यूटेराइन टॉनिक बोलते हैं। यानी कि हमारे जो पेट के निचला हिस्सा है, बच्चादानी है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम हो उसको ठीक करने के लिए इस दवाई को दिया जाता है। अब हम बात करें कि इन सिरप का उपयोग करते कब है, तो जैसे मान लो किसी महिला की पीरियड इनरेगुलर है, किसी को पीरियड जब आते हैं तो बहुत ज्यादा पेन होता है, किसी के पीरियड बहुत कम आते हैं, खुल करके नहीं आते, यानी कि स्कैंटी पीरियड्स होते हैं। इसके बाद में किसी महिला को पीरियड बहुत ज्यादा हेवी आते हैं, यानी कि बहुत सारे ब्लड क्लोट पास होते हैं, हेवी ब्लीडिंग होती है, सात आठ दिन तक पीरियड बंद नहीं होते हैं, कमर में भी बहुत ज्यादा दर्द होता है। जब हमारे पीरियड्स आते हैं तो पेशेंट एकदम से चिड़चिड़ी सी हो जाती है, बेचैनी सी हो जाती है। इसके बाद में जिन महिला को ब्रेस्ट में पेन होता है, टेंडरनेस रहती है, तो इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम अगर पेशेंट को है पीरियड के दरमियान तो उसको ठीक करने के लिए इन सिरप का उपयोग किया जाता है। इसके बाद में जैसे मान लो कोई महिला प्रेग्नेंट होना चाहती है, प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही है, कई सारे डॉक्टरों से ट्रीटमेंट ले चुकी है, तब भी ये दवाई डॉक्टर से देते हैं, या मैं खुद भी मेरे कई सारे पेशेंट को रिकमेंड करती हूँ कि ये दवाई लो, बहुत ज्यादा मेडिसिन लेने की जरूरत नहीं है, कुछ टाइम में आप गर्भ धारण कर लेंगे। और रियल में बहुत सारे पेशेंट को होता है, ऐसा नहीं है, कई बार तो ऐसा मैजिक होता है कि हमें आश्चर्य हो जाता है कि यार इतनी जल्दी प्रेग्नेंट हो गई है पेशेंट। तो कभी-कभी तो कुदरत के करिश्मे भी होते हैं, आ, तो ऐसा नहीं है कि भाई आप प्रेग्नेंट होने के लिए आप नहीं हो पा रहे, बहुत स्पेशल ट्रीटमेंट की नीड है, ऐसा कुछ नहीं रहता है। देखो, हम ये नहीं बोल रहे कि आपको ट्रीटमेंट नहीं लेना है, डॉक्टर से फॉलोअप लेना है, जो भी ट्रीटमेंट वो दे रहे हैं वो टाइम टू टाइम लेना है आपको, है ना। पर जो जल्दी प्रेग्नेंट होने के लिए कई लाखों से रुपए बिगाड़ चुकी है महिला, मेरे पास में कई सारे पेशेंट आते हैं, मैडम मैं तो इतने इतने ट्रीटमेंट करा चुकी हूँ, दो साल से फोलिकुलर मॉनिटरिंग हो रही, ये हो रहा, वो हो रहा है ना। तो मान लो अगर इसमें से आप कोई भी आप पेशेंट है तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या बात कर रही हूँ, क्योंकि नॉर्मल पेशेंट जिन्होंने फोलिकुलर मॉनिटरिंग नहीं कराई, अंडे की जांच नहीं कराई, उनको तो समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या बोल रही हूँ, बट जिनका एक आध दो बार हुआ भी है उनको तो समझ में आता है कि मैं उनको क्या समझाना चाह रही हूँ। तो ऐसे में मान लो पेशेंट हार के थक के हमारे पास आता है तो हम बहुत ज्यादा मेडिसिन नहीं देते, क्योंकि पेशेंट को ऑलरेडी डॉक्टर ने इतने हाई हाई डोज दे रखे हैं, तो छोटी मोटी मेडिसिन तो वैसे भी काम नहीं करती है। तो जनरली हम पेशेंट को बोलते हैं रिलैक्स रहो, आप Ashokarish या फिर ईवी केयर शुरू करो, साथ में फॉलिक एसिड भी देते हो। दो तीन महीने पेशेंट को रिलैक्स रखते हैं कि आप थोड़ा योगा प्राणायाम करो, एक्सरसाइज करो, घूमो फिरो, अपनी डाइट अच्छी रखो, टाइम टू टाइम रिलेशन बनाओ, पीरियड बस रेगुलर होना चाहिए, फॉलिक एसिड और एमटोटोन या फिर आपके Ashokarish या ईवी केयर जो भी डॉक्टर आपकी बॉडी के अकॉर्डिंग आपको रिकमेंड करे वो लो। दो तीन महीने में कई बार पेशेंट को कंसीव भी हो जाता है, तो बहुत ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। और इसके बाद में जैसे किसी महिला को अंडे की क्वालिटी अच्छी नहीं है, ओवुलेशन नहीं हो पा रहा है, किसी के एंडोमेट्रियम की जो लाइन है यानी कि थिकनेस है जहां बच्चा आके चिपकता है बच्चेदानी में, तो वो अच्छी नहीं बन रही है, तो तब भी हम ये दवाइयाँ देते हैं। किसी को बहुत ज्यादा वाइट डिस्चार्ज, सफेद चिपचिपा पानी आता है, किसी को यूट्रस में इन्फेक्शन हो रहा है हल्का फुल्का, किसी को बच्चेदानी में दर्द रहता है यानी कि स्वेलिंग की वजह से बल्कि यूट्रस हो गया है, किसी को बच्चेदानी के मुंह पे सूजन आ गई है, सर्वाइटिस हो गया है, ठीक है, तो भी ये दवाइयाँ रिकमेंड की जाती है। इनके साथ में कुछ और भी मेडिसिन ऐड की जाती है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक दवाई लेने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, बट हाँ ये है कि हम इन इन डिजीज में इसका उपयोग करते हैं ताकि हमारी जो समस्या है वो जल्दी से ठीक हो पाए।
तो आशा करती हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बहुत अच्छे से ये समझा पाई हूँ कि हम दोनों सिरप को एक साथ ले सकते हैं तो बिल्कुल भी नहीं लेना है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें। धन्यवाद।